Hello students, in today's class we are going to learn 5th standard EVS 1 lesson number 1 that is our earth and our solar system. Solar system क्या है? जैसे कि जहाँ पे सारे के सारे जो planets हैं, Stars हैं, जहाँ पे हमारी लाइक कि ये सूरज है, सूरज के चारों तरफ जो जो एट planets हैं सब यहाँ पे रिवॉल्व कर रहे हैं, जितने भी Stars हैं, Asteroids हैं, सब वही सब मिला के क्या बनता है, Solar System. अर्थ तो आपको पता ही है जिस पे हम रहते हैं। सो, देखते हैं इस चैप्टर में हम देखेंगे Solar System के बारे में कि Solar System जो है उसके पार्ट क्या क्या हैं। जैसे Stars क्या हैं, Solar System के पार्ट हैं, planets, Asteroids, Satellites, ये सब के सब क्या हैं, Solar System के पार्ट हैं और इन सब के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। So let's start. When we look up from an open ground we see the sky. Okay, in a clear night sky we can see many stars. They are very far away from the earth. Okay, so हम देखते हैं जब क्लियर नाइट स्काई होता है, बिल्कुल भी क्लाउडी नहीं होता, बादल नहीं होते, तो आपको बहुत सारे स्टार दिखेंगे आसमान में, ठीक है। लेकिन वो बहुत ही छोटे दिखते हैं क्योंकि वो अर्थ से बहुत दूर होते हैं, इसके लिए वो छोटे दिखते हैं, ठीक है, जो जबकि हैं अर्थ से बहुत बड़े हैं, ठीक है। Some stars are prominent. Some stars are prominent, that means some star we can see very easily. बहुत बड़े होते हैं तो हम उन्हें बहुत ईज, मतलब कि ये बड़े का मतलब कि अच्छे से ट्विंकल करते रहते हैं, बड़े भी होते हैं, इसके लिए हम उन्हें बहुत ईजिली देख पाते हैं। While some are tiny and faint, but कुछ हमें कैसे दिखते हैं, छोटे और faint. Faint means what, like hardly can see them, धुंधले होते हैं, इसके लिए हम उन्हें नहीं देख पाते अच्छे से। If we look at them carefully we find that many of them twinkle but some do not. अगर आप बहुत केयरफुली देखोगे, ध्यान से देखोगे, तो आपको कुछ ऐसे दिखेंगे जो ट्विंकल करते रहते हैं और कुछ दिखेंगे कि जो ट्विंकल नहीं करते रहते हैं। And the sun and the moon are comparatively close to the earth. अगर हम बात करें सन की और मून की तो दोनों अर्थ के बहुत करीब हैं। So we can see their round shapes clearly. इसीलिए हम इनके जो शेप जो भी देखते हैं बहुत क्लियरली देख लेते हैं कि ये पूरा का पूरा कैसा है, राउंड है, एकदम क्लियर दिखता है कि सर्कल शेप में है। लेकिन अगर अब हम बात करें सारे Stars की बात, तो हमें वो हम ऐसे Stars बनाते हैं ना, ऐसे वो ऐसे होते नहीं, वो होते हैं सन के जैसे। सन भी क्या है, स्टार है, तो वो भी ऐसे ही होते हैं, बट वो बहुत दूर से हमें इस तरीके से अलग अलग उनको हम देखते हैं ट्विंकल करते हुए। लेकिन ये जो सन मून है बहुत ही करीब है हमसे, अर्थ उनके बहुत करीब है, अर्थ के पास में, इसके लिए वो हम हम उन्हें देख पाते हैं clearly. The sun, the moon, the stars, the planets etcetera are all known as heavenly bodies. ये सब के सब क्या है, हेवनली बॉडीज़ हैं। ये लाइट नहीं है, हल्की नहीं है। आप अर्थ की ही बात कर लीजिए, ठीक है, तो कितना भारी भरकम अर्थ है, कितना बड़ा है। तो इसी तरीके से जितने भी सन मून स्टार्स, जितने भी planets हैं, सबके सब क्या है, बहुत ही हैवी बॉडी है उनकी।
Observe the sky on two clear nights keeping a gap of about a week between them. तो आपको क्लियर नाइट, बिल्कुल भी क्लाउडी नहीं होना चाहिए, बादल नहीं होने चाहिए, तो इस तरीके से आपको देखना है, ऑब्जर्व करना है। तो आपको देखना है the brightness of the heavenly bodies, जो Stars हैं अलग अलग, तो उनको देखना है, ठीक है, उनकी ब्राइटनेस कैसी है, कितना वो ट्विंकल कर रहे हैं, कौन सा ट्विंकल कर रहा है कौन सा नहीं, विद अदर ट्विंकल वो ट्विंकल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, उनका साइज़ कलर आपको कैसा दिख रहा है। कोई कोई आप देखोगे तो ब्लू दिखेगा आपको स्टार, दिखने में ऐसा लगता है दूर से, कोई कोई आपको येलो, कोई कोई रेडनेस, रेड जैसा दिखेगा आपको स्टार, ध्यान से देखोगे तो। सो, उनके पोजीशन में क्या चेंजेस है, ये सारी चीज़ आपको ऑब्जर्व करना है। On both nights draw picture, ये आपको करना है खुद से, ये आपके लिए एक्टिविटी है। Now Stars, so Stars क्या है? The heavenly bodies that twinkle are called stars. जो हेवनली बॉडीज़ हैं जो कि बहुत बड़े बड़े होते हैं वो क्या होते हैं, और जो ट्विंकल करते रहते हैं हम उन्हें कहते हैं stars. Stars have their own light, star के पास खुद की अपनी लाइट होती है, ठीक है। वो ट्विंकल करते रहते हैं क्यों? क्योंकि उनकी लाइट उनके पास है, उन, वो उनके पास खुद लाइट होती है, ठीक है। जैसे कि सन है, so the sun is a star, it is closer to us than any of other star. ये बाकी सब स्टार की बात करें जो इतनी ट्विंकल दिखते हैं, छोटे-छोटे दिखते हैं, वो भी सब स्टार ही हैं बिल्कुल सन की तरह, लेकिन वो क्या बहुत दूर हैं, ठीक है, इसके लिए वो बहुत छोटे दिखते हैं, लेकिन ये जो सन है वो बहुत हमारे करीब है, इसके लिए वो हमें बड़ा दिखता है। हेंस it appears big, हमारे करीब है अर्थ के, इसके लिए वो कैसा दिखता है, बड़ा दिखता है। Big and brilliant, brilliant means what, like brilliant means very very bright, बहुत ही ब्राइट दिखता है। In its bright light during the day we can not see other stars. इतना ज़्यादा लाइट होती है इसकी कि बाकी के स्टार हम दिन में नहीं देख पाते, ठीक है, रात में देखते हैं जब सनसेट हो जाता है। planets, अब हमने बात किया स्टार की, अब बात करते हैं planets के बारे में। The heavenly bodies that do not twinkle are called planets. वो हेवनली बॉडीज़ की बात कर रहे हैं जो ट्विंकल नहीं करते, जिनकी खुद की लाइट नहीं होती, ठीक है। Planets do not have their own light, okay, उनके पास उनकी खुद की लाइट नहीं होती। They get light from the star और सन, ओके, वो उन्हें किनसे लाइट मिलता है? स्टार से। अगर हम बात करें अर्थ की, तो क्या अर्थ के पास खुद की लाइट है? जब सन निकलता है तो ही हमें लाइट मिलती है। रात में जब शाम को जैसे ही सनसेट हो जाता है तो क्या हमारे अर्थ पे उजाला रहता है क्या? That means कि ये प्लैनेट है, प्लैनेट का खुद का लाइट नहीं है, ये खुद से अपने आप को रोशनी नहीं दे सकती। सन से, स्टार से हमें मिलता है, सन एक स्टार है, उससे हमें रोशनी मिलती है। रात में जब वो आ, मतलब कि सनसेट हो जाता है तो हमें नहीं मिलती, ठीक है। तो यही इसने बोला है यहाँ पे, यहाँ पे यही लाइन में बोला गया है कि प्लैनेट क्या होता है, उसकी खुद की लाइट नहीं होती, they get light from the stars, star से उन्हें लाइट मिलती है। Planets revolve around a star even as they rotate around themselves. अब देखिए planets क्या करते हैं, रिवॉल्व अराउंड अ स्टार, And they rotate around themself. ये स्टार है, सन है। अब ये हमारी मान लीजिए पृथ्वी है। पृथ्वी क्या करती है, इसके चारों तरफ चक्कर काटती है। ये तो आपने सुना ही होगा। पृथ्वी क्या करती है, इसके चारों तरफ चक्कर काटती है और खुद भी, खुद भी अपना भी, अपना भी वो चक्कर काटती रहती है। मतलब कि जैसे अगर आपने लट्टू देखा होगा जो, जो होता है, ठीक है, जो आप, अ, अ, टॉप होता है, तो कैसे एक यहाँ पे खीला लगा होता है और इस तरीके से वो इस तरीके से अपने ही त-, चारों तरफ जब उसे हम स्ट्रिंग लगा के नचाते हैं तो कैसे अपने चारों तरफ ही ऐसे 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 नाचता रहता है। तो बिल्कुल अर्थ भी ऐसे ही करती है, अपने तरफ नाचती रहती है ऐसे ऐसे, और इधर इसके साइड में भी ऐसे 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 करके चक्कर लगाती रहती है। मतलब अपना भी चक्कर लगाती रहती है, खुद भी गोल गोल घूमती रहती है और सन के चारों तरफ भी गोल गोल घूमती रहती है। Okay, so planets revolve around a star. जो planets होते हैं वो रिवॉल्व करते हैं किसके चारों तरफ, स्टार के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। और even as they rotate around themself, और अपने चारों तरफ भी वो चक्कर लगाते रहते हैं। जैसे मैंने बताया टॉप का, टॉप का एग्जांपल दिया ना, खुद चारों तरफ ऐसे घूमते रहते हैं, तो ऐसे ऐसे घूम घूम के घूम घूम के खुद अपने चारों तरफ घूम घूम के फिर इधर बीच में सन है तो सन के ऐसे खुद ही भी घूमती रहेगी घूमती रहेगी और इस तरीके से यहाँ पे सन के भी चक्कर काट लेती है पूरी। तो वो प्लेनेट होते हैं। अब बात करते हैं The solar system की। Our Earth is a planet, okay, it gets its light from the sun, हमें पता है। It moves around the sun, ये भी पता है। Its movement around the sun is called the revolution of the earth. That means movement of the earth around the sun is called revolution. मतलब कि ये जो सन के चारों तरफ चक्कर लगाती है ना, ये सन हुआ और ये जो हमारी, अ, प्लेनेट है, हमारी जो पृथ्वी है, वो इस तरीके से अपना खुद तो चक्कर लगा रही है, उसी की वजह से तो दिन रात होता है, चौबीस घंटे में अपना एक चक्कर लगा लेती है। तो इस तरीके से जो सन के चारों तरफ चक्कर लगा रही है, खुद घूमते हुए अप-, इधर भी चक्कर लगा रही है चारों तरफ, इसी को क्या बोलते हैं, revolution. Okay, revolution of the earth. Besides Earth there are seven other planets that revolve around the sun. सिर्फ अर्थ ही ऐसी नहीं है प्लैनेट की जो स-, सन के चारों तरफ चक्कर लगाती है, बल्कि ऐसे और सात planets हैं जो सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। अभी हम देखेंगे अच्छे से। They are Mercury, okay, Venus, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. ये, ये सातों ग्रह हैं। A photograph the Earth taken from a man made satellite. Satellite से ये अर्थ का पिक्चर लिया गया है, इस तरीके से दिखती है अर्थ ऊपर से। Every planet in the solar system revolves around the sun along a specific path. जितने भी प्लैनेट हैं ना उन Solar System में, उनके जो भी सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, मान लीजिए ये क्या है, मर्क्यूरी है, इसके बाद एक वी, अ, इसके बाद वीनस है, इसके बाद क्या है, अर्थ है, ठीक है, इसके बाद मार्स है। तो इस तरीके से सबका खुद का एक रास्ता है। ये जो हमारा वीनस है ना, ये अपने ही जगह पे जाएगा, ऐसा नहीं कि भाग के फिर इसकी जगह पे आ जाएगा, ये अपने ही पाथ पे, अपने ही वे पे इस तरीके से चक्कर काटेगा। ये जो भी है, ये अपने सबका क्या बना हुआ है, पाथ बना हुआ है, वे बना हुआ है, रास्ता बना हुआ है, वो लोग अपने ही रास्ते से जाएंगे, दूसरे के रास्ते में वो टकराएंगे नहीं। So every planet in the solar system revolves around the sun along a specific path, मतलब रास्ता, एक स्पेसिफिक पाथ, ओके, उनका एक स्पेसिफिक रास्ता है, उनका specific, that means it has its own way, इसका खुद का रास्ता है। This path is known as that planet's orbit, और इसी पाथ को क्या बोला जाता है, ऑर्बिट। ये देखिए, अगर बात करें कि मर्क्यूरी का ऑर्बिट क्या है, तो जो सन के सबसे पास में है ये मर्क्यूरी है, और मर्क्यूरी के जो चारों तरफ है ये उसका पाथ है, ठीक है, उसका ऑर्बिट है। अर्थ का अगर ऑर्बिट देखें तो ये है, थर्ड नंबर पे, अ, अर्थ है, तो ये थर्ड, थर्ड नंबर पे क्या है, अर्थ है, तो ये उसका ऑर्बिट है। ऑर्बिट का मतलब क्या है, जस्ट उसका ये जो रास्ता है, जिन रास्ते पे लोग जाते हैं उसी को क्या बोलते हैं, ऑर्बिट। इसके रास्ते को ही क्या बोलते हैं, इसका ऑर्बिट, ठीक है, okay. The sun which is a star and the planets that have around it are together called the solar system. जो सन है ये क्या है, स्टार है, और जो इसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं planets एक साथ में, उसी को, ये सारी चीज़ों को हम क्या बोलते हैं, solar system. That means the sun which is a star and the planet that revolve around it are together called the solar system. एक साथ में किस तरीके से वो चक्कर लगा रहे हैं पूरे टाइम, पूरे टाइम वो एक मिनट भी रुकते नहीं, चक्कर लगाते रहते हैं सन के, इसी को क्या बोला जाता है, Solar System. मतलब सन और प्लैनेट सबको मिला के क्या बोलते हैं, Solar System. आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा। Besides the planet, the solar system also includes various other heavenly bodies. इतना ही नहीं, सिर्फ वही जो सात आठ, आठ प्लैनेट हैं, सिर्फ उस वही नहीं है, सन और आठ प्लैनेट ही सिर्फ Solar System के पार्ट नहीं है। Solar System के पार्ट और भी बहुत सारी इस तरीके से हेवनली बॉडीज़ हैं जो कि हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। planets के बारे में हम, हम, हम सु-, मतलब कि मैंने आपको बता दिया कि एट planets होते हैं, उनके बारे में हम डिटेल में करके नहीं पढ़ेंगे, उसके बारे में आप डिटेल में पढ़ोगे सिक्स स्टैंडर्ड में, सेवन स्टैंडर्ड में, आगे और एक एक के बारे में आप पढ़ते जाओगे, ठीक है। तो अभी तो सिर्फ इतना पढ़िए कि planets में आठ है, आठ ग्रह हैं, आठ planets हैं, उनके बारे में आप डिटेल में पढ़ने वाले हो सिक्स स्टैंडर्ड में, ओके। सो अभी हम देखते हैं other heavenly bodies in the solar system. और कौन से है अदर हेवनली बॉडीज़, तो है Satellites. Satellites क्या है, सब some heavenly bodies revolve around planets. मतलब अभी हम देख रहे थे कि सन के चारों तरफ चक्कर कौन लगाता है, planets. लेकिन planets के चारों तरफ भी कोई चक्कर लगाता है। जैसे हमारी अर्थ क्या है, planets, इसके चारों तरफ चक्कर कौन लगाएगा, मून। ये मून है और ये अर्थ है, तो इसके चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। जैसे अर्थ अपने चारों तरफ चक्कर लगाती रहती है और सन के चारों तरफ भी चक्कर लगाती रहती है, ठीक है। और ये मून क्या करेगा, मून इसको फॉलो करेगा, इसके चारों तरफ खुद भी चक्कर लगाता रहता है अपना, और इसके इसके चारों तरफ भी चक्कर लगाता है। मतलब कि ये सन का डायरेक्ट चक्कर नहीं लगाता। मून की अगर बात करें जो कि सैटेलाइट है, तो सैटेलाइट जो होते हैं वो planets के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, वो डायरेक्ट सन के पास आके चक्कर नहीं लगाते, वो सन के पास आके चक्कर नहीं लगाते। सन के आसपास जो planets हैं, planets के, जैसे मैंने बताया कि ये अर्थ है, मान लीजिए अर्थ है, अर्थ के चारों तरफ ये मून, मून इसके चारों तरफ चक्कर लगाता रहेगा, इधर इधर से अर्थ घूम रही, इधर इधर से ये इसके चारों तरफ ये चक्कर लगाता रहता है, ठीक है। So they are called satellites. Satellites go to get their light from the sun. Satellites को भी जो लाइट मिलती है, Satellites को भी जो लाइट मिलती है, अब planets के पास तो लाइट होती नहीं है, बट इन्हें भी लाइट किससे मिलता है? सन से ही लाइट मिलता है। We see the moon at night, हम रात में देखते हैं, ठीक है। So it revolves around the earth, हम रात में जो चाँद को देखते हैं वो किसके चारों तरफ चक्कर लगाता है? अर्थ के। Hence it is called a satellite of the earth. और मून को क्या बोला जाता है? सैटेलाइट ऑफ the earth, क्योंकि वो अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाता है, इसके लिए हम बोलते हैं satellite of the earth. Most of the planets in the solar system have satellites. ज़्यादातर जितने भी planets हैं ना, वीनस की लाइक जो मार्स की बात करें, जुपिटर की बात करें, अलग जितने भी हैं, कुछ ऐसे हैं जिनको नहीं मिले हैं, जिनको, जिनका अभी तक planets नहीं मिला, सॉरी Satellites नहीं मिला है एक दो के, बाकी सबके Satellites मिले हैं, ठीक है। तो most of the planets, most of, most of ऐसा नहीं कि सारे के सारे, most of the planets in the solar system have satellites. कुछ के कई सारे ऐसे हैं जिनके पास उनका खुद का सैटेलाइट है, जैसे कि अर्थ का है, उसका एक है moon. The planets revolve around the sun, जो planets होते हैं वो सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं अलॉन्ग विद their satellites. मतलब मैंने आपको बताया कि वो जो planets होते हैं, ये मून है, मून के चारों तरफ तो चक्कर लगाएँगे ही, साथ में इनके जो planets, जो इनका सैटेलाइट होता है उसके साथ में भी ये प्लेनेट तो इधर है और इधर मून भी है जो उनका सैटेलाइट है, ठीक है, सैटेलाइट, तो वो भी इसके साथ साथ में चक्कर लगाता रहता है, ठीक है। ये इधर चक्कर लगाते रहेगा और ये अपना अर्थ घूमती जाएगी, घूमती जाएगी, ये मून भी इसके साथ में घूमता जाएगा, चक्कर लगाता जाएगा। Okay, now dwarf planets. Dwarf planets क्या हैं वो देखते हैं। ये भी Solar System का पार्ट है, देखते हैं क्या है। There are some smaller heavenly bodies that revolve around the sun. कुछ और हैं, मतलब कि बहुत बड़ा नहीं है, ड्वार्फ जैसे कि नाम से ही पता चलता है ड्वार्फ है, मतलब ज़्यादा बड़ा नहीं है। ड्वार्फ मतलब क्या होता है? बौने, छोटे, ड्वार्फ प्लेनेट है। तो ये बहुत बड़े नहीं होते और ये भी क्या करते हैं, सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, जैसे कि बाकी के planets करते हैं, क्योंकि है तो planets ही, planets की ही लिस्ट में ये भी है, बट ड्वार्फ प्लेनेट बोलते हैं इसे, ठीक है। They are called dwarf planets. ये भी सन के चारों तरफ चक्कर लगाता है। Of these the most well known is Pluto. और प्लूटो पहले हमें पता है नवग्रह होते थे, सब बोलते थे ना नवग्रह है, नवग्रह है, लेकिन ये जो प्लेनेट था प्लूटो, प्लूटो को क्या किया गया, इसे ड्वार्फ प्लेनेट का नाम दे दिया गया, इसीलिए अभी सिर्फ एट प्लेनेट ही हैं। ओके, मतलब प्लूटो भी पहले आता था नाइन्थ ग्रह को, इसे इसकी जो मतलब कि नाइन्थ के पोजीशन पे ये था, लेकिन बाद में इसको कुछ साइंटिस्ट ने मिलके बोला कि अरे नहीं, ये तो कुछ इसकी जो क्राइटेरिया होता है planets का, ये तो उसमें फिट नहीं बैठ रहा है, तो इसको अभी planets के कैटेगरी से हटा दो तो अभी Dwarf प्लेनेट की लिस्ट में ये आ गया है। Of this the most well known is Pluto. Pluto है, ठीक है। Dwarf planets revolve independently around the sun. ये अपने चारों त-, मतलब कि सन के चारों तरफ जैसे कि बाकी के planets चक्कर लगाते हैं ऐसे ये भी चक्कर लगाता रहता है, ठीक है। लास्ट में है ये सबसे। They have an orbit of their own, तो इसका खुद का भी अपना ऑर्बिट होता है, ऐसा नहीं कि दूसरे के ऑर्बिट में जा जा के करेगा तब तो ऐसे टक्कर खा जाएंगे, अगर एक ही ऑर्बिट में करेंगे तो दूसरे, मतलब इसका सबका जितने भी हैं सबका अलग-अलग उनका ऑर्बिट, उनका रास्ता अलग-अलग होता है। Asteroids क्या है? Between the planets Mars and Jupiter there is a band of numerous small heavenly bodies. Mars and Jupiter, यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ। मार्स यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये मार्स, मार्स का ये लाइन, ओके, और ये जुपिटर का लाइन। तो जुपिटर और मार्स के लाइन में बीच में देखिए ये क्या है, ये सब जो छोटे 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 जो है ये ही है Asteroids. Asteroids क्या होता है, आपने सुना होगा कभी, अ, छत्तीसगढ़ में एस्टेरॉयड गिरा, कभी बिहार में, कभी, अ, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, इस तरीके से कई बार ऐसे सुनने में आता है कि एस्टेरॉयड गिरा। ये ज-, अ, बहुत बड़े पत्थर होते हैं, ठीक है, जो इस तरीके से चक्कर, अ, मतलब इस तरीके से वो भी क्या करते हैं, सन के चारों तरफ चक्कर लगाते रहते हैं, चक्कर लगाते रहते हैं। फिर कभी-कभी क्या होता है वो स-, अ, अर्थ के या फिर और किसी प्लेनेट के सरफेस पे जाके गिर जाते हैं। ओके, सो ये होते हैं। So they are called asteroids. Asteroids also revolve around the sun. ये भी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाता है, हमने देखा यहाँ पे, ये भी इस तरीके से सन के चारों तरफ ही चक्कर लगाते रहते हैं इस तरीके से लाइन में। Compare to the sun other heavenly bodies in the solar system are much, much smaller. बाकी के अगर हम देखें जितने भी हैं Solar System में जितने भी हेवनली बॉडीज़ हैं, सन के कंपैरिजन में हर कोई छोटा है। The moon is closest, uh, closest, uh, closest to the earth, तो ये बहुत करीब है मून अर्थ के। That is why it appears to be so big although it is actually very much smaller than the sun. दिखने में तो बहुत बड़ा दिखता है हमें, दिखता है सन से थोड़ा सा ही छोटा दिखता है ना रात में, लेकिन एक्चुअली देखा जाए तो जो मून है वो सन से बहुत छोटा है, ठीक है। अगर आप कंपेयर करो तो देखिए यहाँ पे कंपेयर करते हैं हम, ये देखिए ये सन की साइज़ है, है क्या कोई इसके टक्कर का? और ये देखो छोटा सा मून, क्योंकि ये अर्थ के बहुत पास में है, सन से भी पास में, सन तो काफ़ी दूर है अर्थ से, लेकिन ये जो ये मून है ये तो काफ़ी पास में है, तो इसके लिए ये बड़ा दिखता है सिर्फ। हमें पता है जो हमारे करीब रहेगा तो हमारे पास में रहेगा वो बड़ा दिखेगा, जो दूर रहेगा वो तो छोटा ही दिखेगा। सन का आप देखिए शेप बाकी सबके अकॉर्डिंग कितने छोटे हैं सब उसके कंपैरिजन में। और सबसे बड़ा शेप देखिए, सबसे बड़ा प्लेनेट की अगर बात करें तो सबसे बड़ा कौन है, जुपिटर है। उसके बाद कौन है, सैटर्न है। ओके, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे।
तो यहाँ पे डायग्राम दिया गया है Solar System में। So in it you see the sun in the centre, the heavenly bodies that around. हमने, मैंने आपको सारा बता दिया किस तरीके से है। ये डायग्राम आपको ध्यान से देखना है। सबसे पहले किसका नंबर है, सबसे पहले सन के अगर करीब देखें तो कौन है, मर्क्यूरी, वीनस, उसके बाद है थर्ड नंबर पे है अर्थ, फोर्थ नंबर पे है मार्स, मार्स के बाद है जुपिटर, उसके बाद है सैटर्न, सैटर्न के बाद यूरेनस, उसके बाद नेपच्यून और लास्ट कौन है, dwarf planet that is called Pluto. यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं जो मैंने बताया उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। Which planet is nearest to the sun, सबसे पास में कौन सा था, तो मर्क्यूरी था। At what position is the earth from the sun, कौन सी पोजीशन पे थी, तो थर्ड, थर्ड पोजीशन में है अर्थ सन से। Which planet is placed between earth and Mercury, अगर बात करें मर्क्यूरी और अर्थ के बीच में कौन आता है, यहाँ पे आप देखिए अर्थ और मर्क्यूरी के बीच में, so Venus, okay. And name the planets beyond the orbit of Mars in serial order. तो मार्स के बाद क्या आता है, जुपिटर आता है, तो जुपिटर लिखना है beyond the orbit of Mars. तो मार्स के बाद क्या आता है, जुपिटर आता है। And which planet is further, furthest from the sun, कौन सा प्लेनेट सबसे दूर है, तो हमने देखा सबसे दूर कौन सा था, यहाँ पे हमने देखा सबसे दूर था नेपच्यून, ठीक है, नेपच्यून ये प्लेनेट, ये तो Dwarf, Dwarf planet में आएगा, ठीक है, नेपच्यून है सबसे दूर। अभी हम बात करते हैं Gravity की। देखिए Gravity की बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जितने भी प्लेनेट है सब में Gravity है, ठीक है, सन की खुद की Gravity है, बाकी जितने प्लेनेट है सबकी खुद की Gravity है। So all heavenly bodies exert a force of attraction और a pull on one another. जितने भी हेवनली बॉडीज़ हैं वो हर एक चीज़ को अपनी तरफ पुल करते हैं, खींचते हैं अपनी तरफ, अट्रैक्शन है उसमें, ठीक है। This force is called the force of gravity. जैसे कि बता, अभी मान लीजिए ये ट्रीज़ है, ट्रीज़ के पत्ते कहाँ गिर के आते हैं, यहीं पे आते हैं। ट्रीज़ के फ्रूट्स कहाँ पे गिर के आते हैं, यहाँ पे आते हैं। क्यों ये ऊपर क्यों नहीं चले जाते, इतने ऊपर रहते हैं तो? क्योंकि अगर हम कोई चीज़ फेंकते भी है, बॉल फेंका ऊपर तो ऊपर क्यों नहीं चली गई, नीचे क्यों आई? क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स है किसमें, अर्थ में। अर्थ एक प्लेनेट है और उसमें क्या है, Gravity है और वो अपनी तरफ खींचती है। The sun exerts a gravitational pull on the planets, whereas the tendency of the planet is to move away from the sun. As a result of these two forces, a planet keeps revolving around the sun at, fi-, at a fixed distance in a fixed orbit. In the same way, satellites revolve around their planets. अब देखिए ये जो सन है इसकी खुद की Gravity पावर है, Gravity फोर्स है इसके पास।
जितने भी प्लैनेट है ना, ये अगर इतनी ज़्यादा Gravity है इसकी कि ये Gravity का मतलब सभी चीज़ को अपनी तरफ खींचती है, ये भी खींच सकता है इसको। अगर इसमें इस इन सब के पास अगर खुद की Gravity ना हो तो ये सब तो इसमें चले जाएंगे, सब इसमें चले जाएंगे। लेकिन होता क्या है, इसके पास है Gravity पावर, लेकिन इसके भी पास है, इसके भी पास है, ये सब प्लैनेट हैं, इनके पास भी क्या है, Gravity है। तो ये क्या करते हैं, ये अपनी तरफ खींचते हैं, सन अपनी तरफ खींचता है, ये अपनी तरफ खींचते हैं, सन अपनी तरफ, क्योंकि ये भी ग्रेविटेशनल फोर्स है इसमें। तो ये क्या करते हैं ना, इसमें जाते हैं और ना दूर रह पाते हैं इससे, तो क्या करते हैं, इसी के चारों तरफ सिर्फ चक्कर ही लगाते रहते हैं। मतलब कि ये Gravity अपनी तरफ खींच रही है, मतलब ये जो सन है इसमें इसकी जो Gravity है ये अपनी तरफ खींच रही है, लेकिन ये जो प्लेनेट है ये अपनी तरफ खींच रही है। इसके लिए दोनों की जो फोर्स की वजह से ये क्या कर रहे हैं, ऐसे राउंड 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 वो चलते जा रहे हैं। अगर रुक जाएं, उनका Gravity फोर्स मान लीजिए इसकी कम नहीं हो, रुक जाए वहीं पे, तो ये क्या होगा, तुरंत इसमें आ जाएगा, पूरा ख़त्म। ठीक है, इसके लिए इसकी भी खुद की Gravity पावर है, इसकी भी खुद की Gravity पावर है, इसके लिए ये अपनी तरफ खींच रहा है और ये सन अपनी तरफ खींच रहा है। इसके लिए ये क्या कर रहा है, चारों तरफ चक्कर लगा रहा है सन के, क्योंकि उसमें ग्रेविटेशनल पावर ज़्यादा है, क्योंकि ये ज़्यादा पावर है, इसमें ज़्यादा Gravity फोर्स है। ठीक है, और इसमें थोड़ा सा कम है, इसके लिए ये क्या कर रहा है, इसके चारों तरफ घूम रहा है। अगर इसमें ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं होता तो ये किधर भी जा सकता था, ये किधर भी जाता, किधर भी जाता, लेकिन इसमें इतनी ज़्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स है कि इसके चारों तरफ ही ये घूमते रह रहे हैं। ठीक है, ये है Gravity. सो, इसी तरीके से जो Satellites हैं वो भी planets के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। क्यों planets के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं? क्योंकि मैंने बताया आपको कि जो planets हैं उनके पास Gravity है और ये Satellites क्या करते हैं, उनकी Gravity कम है तो वो इसकी तरफ चारों तरफ चक्कर लगाते रहते हैं। In which direction do this fall things, किस डायरेक्शन में ये चीज़ें गिरेंगी? Leaves, flowers, fruits from a tree, tree से जो भी ये सारी चीज़ें हैं, लीव्स फ्रॉम फ्रूट्स जो भी हैं, कहाँ गिरेंगी? आपको इसका आंसर देना है। मैं बता देती हूँ आपको, डाउन, डाउन साइड में। Now rocks that come loose from a hill side, ये हिल साइड है, यहाँ से रॉक मान लो टूटा, कहाँ जाएगा, नीचे या ऊपर? आंसर देना है आपको, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि रॉक कहाँ जाएगा, नीचे या ऊपर। Rain falling from the sky, ये तो सबको पता है, बारिश कहाँ से आती है, सॉरी बारिश ऊपर से क्या ऊपर ही अटक जाती है क्या, नीचे आती है ना, क्योंकि जो अर्थ है हमारी वो ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से नीचे खींचती है अपनी तरफ। Due to the earth gravity all things on the earth remain on it, even if we throw some something upward with great force it finally falls down the ground. ये जो अर्थ है इसकी ग्रेविटेशनल फोर्स इतनी ज़्यादा है, इसीलिए क्या करती है, सारी चीज़ों को क्या है अपनी तरफ खींच के रखी हुई है, नहीं तो ये इतना ज़ोर ज़ोर से चक्कर काटती है सन के चारों तरफ, तब तो हम सब पता नहीं गिर के कहाँ space में चले गए होते, लेकिन क्या है इसमें ग्रेविटेशनल फोर्स है तो हम वहीं की वहीं पड़े हुए हैं। ठीक है, अगर कोई भी चीज़ उठा के फेंकते भी हैं तो भी वो वापस आ जाती है ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। A new word space, space की बात की यहाँ पे है। ठीक है, space का मतलब क्या है, The emptiness between the beyond uh, and beyond the stars and planet is called space और आउटर space. अगर बात करें जहाँ पे स्टार नहीं है, जहाँ पे planets नहीं है, सिर्फ खाली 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 है, मतलब बियॉन्ड स्टार का यहाँ पे ख़त्म, यहाँ पे planets का एरिया ख़त्म, ऊपर में स्टार का ख़त्म, तो ऊपर में जो डार्क है, एकदम अंधेरा है, कुछ भी नहीं है वहाँ पे, उसको क्या बोलते हैं? space. ठीक है, उसको बोलते हैं space. जहाँ पे मतलब स्टार की बात ना करें, अगर planets की बात ना करें, जो खाली खाली जगह, काले काले जो जगह हैं, उनको क्या बोलते हैं? Space. People have always been curious about the heavenly bodies in the sky. They have always wanted to reach them. Okay, however, to send some object from the earth into space, it must be given power. देखिए, इंसान हमेशा से क्या चाँद पे जाना चाहता है कि चलो चाँद के पार चलो, ये वो, चाँद की इतनी सारी बातें, और हमेशा अर्थ के बाहर जाना चाहता है कि बाहर की दुनिया कैसी होगी। इसके लिए उसको भेजने के लिए कोई चीज़ अर्थ पे, सॉरी मून पे या मार्स, मार्स पे भेजने के लिए कुछ ऑब्जेक्ट चाहिए और कुछ इतनी ज़्यादा उसमें फोर्स चाहिए ताकि वो यहाँ से वहाँ तक जा सके। क्योंकि हम कुछ भी चीज़ फेंकते हैं तो वो तो वापस अर्थ पे आ जाती है, तो कुछ इतनी ज़्यादा एनर्जी के साथ कोई चीज़ भेजो ताकि कि वो, अ, जहाँ पे हम भेजना चाहें वहाँ पे भेज सकते हैं। सो देखते हैं क्या-क्या होती है वो चीज़ें। यहाँ पे है power against the force of gravity. Gravity के अगेंस्ट कुछ इतना बड़ा पावर हो, इतनी शक्तिशाली हो पावर, ताकि वो Gravity के अगेंस्ट, Gravity तो अपनी तरफ खींच ही ना पाए, वो सीधा जहाँ पे हम छोड़ना चाहते हैं, चाहे मून पे चाहे जहाँ पे, वो वहाँ जाए। सो रॉकेट टेक्नोलॉजी और space launch technology is used for that purpose. और इसी पर्पज़ के लिए क्या यूज़ किया जाता है? रॉकेट टेक्नोलॉजी या space टेक्नोलॉजी। अब ये रॉकेट क्या है ये सब हम देखते हैं। One of the Diwali fire crackers is called a rocket. ये हुआ, आपको इस, आप इसके बारे में ज़रूर जानते होंगे। It is packed with explosive substances. इसमें कुछ एक्सप्लोजिव सब्सटेंसेस, तभी तो इतना जोर का धमाका होता है और ऊपर जाके गिरता है, ऊपर से आता है बाद में नीचे। So the explosive burn rapidly and produce a lot of energy. जो एक्सप्लोजिव या सब्सटेंसेस होते हैं ना, वो जोर से जलते हैं तेज़ी से और बहुत एनर्जी के साथ, ताकि ये तुरंत ऊपर जाता है। ठीक है। So the design of the rocket is such that the firecracker is pushed in a certain direction at a great speed. बिल्कुल इसी शेप का लोगों ने सोचा, अरे अगर हम इसे बॉटल में इस तरीके से फेंकते हैं, कुछ एक्सप्लोजिव चीज़ें होती हैं तो कैसे उड़ के जाता है, फिर कहाँ आके गिरता है पता नहीं। तो वैसा ही ये जो रॉकेट बनाया साइंटिस्ट ने, बिल्कुल ऐसा ही बनाया। ओके, सो अभी देखते हैं, very powerful rockets are use to send a spacecraft into space. तो बहुत ही पावरफुल रॉकेट यूज़ किया गया space क्राफ्ट में भेजने के लिए, space में भेजने के लिए।
ये जो पावरफुल रॉकेट्स को भेजा गया और tremendous quantity of fuel is burnt in rocket so that spacecraft weighing thousand of tons can be launch into space. तो क्या किया, tremendous, tremendous means what, like huge quantity में, ह्यूज क्वांटिटी में फ्यूल को यूज़ किया गया ताकि वो जल सके और जो रॉकेट है वो ऊपर जा सके। तो कितना, thousand of ton, thousand of ton का मतलब कि देखिए एक टन में कितने होते हैं, हज़ार किलो। तो अब समझिए थाउजेंड टन यहाँ पे यूज़ किया गया, जो एक्सप्लोजिव मतलब फ्यूल होते हैं, जो गैस वगैरह होते हैं, यहाँ पे यूज़ किया गया ताकि वो हम उसे ऊपर भेज सकें। In the twentieth century, a few countries of the world developed space technology and sent hundreds of spacecraft into space. तो अगर बात करें ट्वेंटी सेंचुरी की, सो बहुत कई सारे कंट्रीज़ ने, कुछ कंट्रीज़ ने, नॉट बहुत सारी, सो फ्यू कंट्रीज़, बहुत कुछ कंट्रीज़ ने, थोड़े बहुत एक दो कंट्रीज़ ने डेवलप किया space टेक्नोलॉजी और hundreds of spacecraft into space, और सौ तक, सौ से ज़्यादा उन्होंने क्या किया, स्पेस क्राफ्ट भेजे space में। Our country is well known for the development of its space launch technology. जो अभी हमारी जो कंट्री है वो भी इस लिस्ट में आती है। हम भी, हम भी क्या space में अपने जो रॉकेट हैं कई बार भेज चुके हैं, जैसे कि मार्स पे भेज चुके हैं और मून पे भी भेज चुके हैं। ओके, सो हम भी भेज चुके हैं। Some some spacecraft remain in space. तो कुछ स्पेस क्राफ्ट को क्या करते हैं, space में ही छोड़ देते हैं। Some are brought back to earth while some land on other planet और satellite in some mission. Scientist also travel in the spacecraft, they are called astronauts. So कुछ तो स्पेस क्राफ्ट वहीं पे छोड़ देते हैं space में ही, ठीक है, कुछ जानकारी इकट्ठी करने के लिए, और कुछ को क्या करते हैं वापस लेके आते हैं। जो Satellites होती हैं, planets होते हैं, कुछ को लेके आते हैं वापस से लैंड पे। Uh, कुछ जो और मिशन होते हैं, सो uh, कुछ और जैसा मिशन हुआ तो उसमें साइंटिस्ट भी ट्रेवल करते हैं स्पेस क्राफ्ट में, और यही जो साइंटिस्ट होते हैं जो जाते हैं, मतलब जो साइंटिस्ट ट्रेवल करते हैं उनको क्या बोला जाता है, एस्ट्रोनॉट्स बोला जाता है, ठीक है। जो space में ट्रेवल करते हैं जो साइंटिस्ट, उन्हें क्या बोला जाता है, उन्हें बोला जाता है एस्ट्रोनॉट। जैसे कि Indain astronaut कौन है, तो अगर बात करें राकेश शर्मा की, तो ये पहले थे। So Rakesh Sharma become the first Indian around to go into space in 1984। तो 1984 में ये पहले ऐसे थे इंडियन जो कि, पहले Indain astronaut थे जो कि space में गए। He spent 8 days on space station for a joint mission of the ISRO and the Soviet Intercosmos. तो ये 8 दिन तक वहाँ पे रह के आए थे। और जो इसरो जो हमारे देश का है, जहाँ पे इसरो आपको, आपको पता होगा, अभी हम पढ़ेंगे इसके बारे में और डिटेल में, और सोवियत इंटरकॉस्मोस मतलब कि ये दोनों मिल के काम किए, इसमें हेल्प किया। तो मतलब कि जो सोवियत मतलब रशियन, रशिया की बात करें, पहले उसका नाम सोवियत संघ था, सो वो दोनों मिल के इसरो ने और सोवियत इंटरकॉस्मोस ने मिल के काम किया और फिर ये गए इंडिया के जो राकेश शर्मा थे, आठ दिन रह के आए। Seeing India from space he said that it looks सारे जहाँ से अच्छा। तो जब वहाँ पे space में ये थे तो फिर उस टाइम की जो अगर प्राइम मिनिस्टर थी तो वो कौन थी? इंदिरा गांधी। तो उन्होंने पूछा वहाँ से हमारा भारत कैसा लग रहा है, तो उन्होंने बोला सारे जहाँ से अच्छा। ठीक है, मतलब हमारा देश सबसे अच्छा लग रहा है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें थी जो हम पढ़ लेते हैं चंद्रयान के बारे में। इंडिया space मिशन, ये देखिए चंद्रयान, चंद्र का ये जो चांद है, मून का ये सरफेस है, आप देख रहे हो यहाँ पे इस तरीके से सैटेलाइट को छोड़ा जाता है इस तरीके से रॉकेट के थ्रू, जो रॉकेट आपने देखा उसके थ्रू ये चीज़ें छोड़ी जाती है ताकि ये वहाँ पे रह सके। On twenty second October two thousand eight the Indian Space Research Organisation that is ISRO launched a spacecraft to the moon. Moon पे छोड़ा। The mission is known as Chandrayaan one. Chandrayaan two भी छोड़ा गया था ना, लेकिन वो कुछ उसमें प्रॉब्लम हो गई थी। Mangalyaan is another important Indian space mission. So Mangalyaan भी क्या है, दूसरा इंपॉर्टेंट space मिशन है जो हमने छोड़ा था मंगल पे, जो वो space छोड़ा गया था, space मिशन मतलब उस पर सैटेलाइट छोड़ा गया था। It is known as M O M that is और Mars orbit mission. M O M का फुल फॉर्म है Mars orbit mission. It was launched on fifth November two thousand thirteen. It got established in an orbit around the planet Mars on twenty four September two thousand fourteen. ये इस टाइम पे वो मतलब कि इस्टेब्लिश किया गया था 2014 में, 24 सितंबर। ISRO achieve this feat in its first attempt. तो आपको ये जान के प्राउड फील होगा कि भारत ने पहली बार ऐसा हुआ किसी देश के साथ कि वो पहली बार में ही फर्स्ट अटेम्प्ट में ही वहाँ पे सक्सेसफुली वहाँ पे हमारा जो सैटेलाइट था उसके ऑर्बिट में, मार्स के ऑर्बिट में वहाँ तक पहुँच गया और बहुत ही कम लागत में। ठीक है, ऐसा है, अ, मतलब कि जो हॉलीवुड की मूवी थी मार्स कुछ मार्स के ऊपर, तो उससे भी कम बजट में, जितना उन लोगों ने वो मूवी बनाने में पैसा लगा दिया, उससे कम भी कम ही बजट में हमने सैटेलाइट जो वहाँ पे छोड़ा था मार्स के ऑर्बिट में। ठीक है, तो ये बहुत ही पूरा मतलब कि रिकॉर्ड था भारत का। Both these mission are unmanned, that is there were no people on board these spacecraft. That means कि जो दोनों, जो मून पे चंद्रयान वन में भी और ये जो मिशन मंगल जो मार्स पे भेजा गया उसमें भी, उस पे भी कोई भी अनमैंड मतलब कोई भी इंसान नहीं थे, मतलब कोई भी उस स्पेस क्राफ्ट में नहीं था, जस्ट उसको भेजा था उस वहाँ पे फ़ोटो खींचने के लिए, कैसा वहाँ का सारी चीज़ें जानने, सारी इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए मून का और मार्स का। So the objective of this mission is a deeper study on the move moon and Mars. तो क्या ऑब्जेक्टिव, क्या पर्पस था इस मिशन का जो मार्स पे भेजा गया, जो मून पे भेजा गया, सेंड किया गया, ताकि मून और मार्स की गहरी नॉलेज हम, गहरी इन्फॉर्मेशन हमें मिल सके, पूरी नॉलेज हमें मिल सके। ये देखिए Mangalyaan है, इस तरीके का ये आपको दिखेगा। ये आप देखोगे नोट पे भी मिल रहता है। ठीक है, अभी के जो नोट हम देखते हैं कौन से नोट पे रहता है Mangalyaan का वो आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, कौन से नोट पे, इंडियन करेंसी पे किस पे रहता है ये Mangalyaan का सैटेलाइट फिगर, ये इमेज। ये देखिए, photograph of the region around India taken by Mangalyaan. Mangalyaan से लिया गया जो तस्वीर है इंडिया की, ये देखिए हमारा भारत, ये ओके, ये तो हम पढ़ चुके। यहाँ से पढ़, find out more about the work of Kalpana Chawla. अच्छा, हमने पढ़ा राकेश शर्मा के बारे में जो कि फर्स्ट Indain astronaut थे, और अभी कल्पना चावला जो हैं ये और सुनीता विलियम्स, ये भी अगर हम देखें तो आ, मतलब कि बिलोंग तो करती हैं इंडिया से, बट ये क्या शिफ्ट हो गए थे कहाँ पे, यूएसए में, तो हैं तो इंडियन ही। कल्पना चावला और, और सुनीता विलियम्स, नाम से ही पता चल रहा होगा सुनीता कल्पना। सो, इनके बारे में आपको और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेनी है। ये लोग मतलब कि नासा की तरफ से काम इन लोगों ने किया है, मतलब अमेरिकन जो है agency, space agency. Man made satellite जो मैंने बताया कि जो भेजा गया मून पे और मार्स पे, वो क्या है, सैटेलाइट है और वो मैन मेड है। जिस तरीके से अर्थ के चारों तरफ ये मून चक्कर लगाता है, वैसे ही जो हम सैटेलाइट भेजते हैं ना, वो भी अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाता है मून की तरह ही, ठीक है, ताकि पता लग सके कि कहाँ पे तूफान आने वाला है, सारी चीज़ें इसमें आप पढ़ोगे, ये इसी पैराग्राफ में आप पढ़ने वाले हो। Man made satellites provide useful information for agriculture, environment, weather forecasting, making maps and searching for water and mineral wealth on the earth. Earth पे कहाँ कहाँ पे लाइक जो नेचुरल डिज़ास्टर हैं, कहाँ पे बाढ़ आने वाला है, कहाँ पे सुनामी आने वाला है, मतलब कि तूफ़ान कहाँ से उठ रहा है, कहाँ से कहाँ कहाँ पे बढ़ रहा है। और जो मेकिंग मैप, मतलब मैप बनाने के लिए ऊपर से देखो यहाँ पे ये कैसे मैप पता चल गया तुरंत हमें, तो ये तो हम ऊपर से फटाक से मैप बना सकते हैं कौन सा देश का कहाँ तक है, कैसा है, ठीक है। वैसे कौन खोज कर सकता है इतना, तो ऊपर से हम तुरंत के तुरंत मैप बना सकते हैं। और फॉरकास्ट, वेदर फॉरकास्ट मतलब कितना तूफान किस कितना हुआ, कितना आने वाला है, कहाँ से उठने वाला है, कहाँ तक फैल रहा है, ये सारी चीज़ें, कितनी बारिश होने वाली है, कब से बारिश होने वाली है, सारी चीज़ें जो फॉरकास्ट करते हैं पहले से ही। ओके, वाटर मिनरल कहाँ किस तरीके से, ये सब इंफॉर्मेशन देता है ये, ठीक है। Okay, they are also use for telecommunication. जो हम बात कर रहे हैं, जो हम टीवी देखते हैं, जो रेडियो, ये सब के सब कैसे चलते हैं, ये सब के सब सैटेलाइट की वजह से ही चलते हैं। They are put into orbit around the earth, earth के ऑर्बिट में इसे छोड़ा जाता है। They can remain in space for many years, और ये space में कई सालों तक रहते हैं, ठीक है, ख़राब नहीं होते हैं। Space scientist have not yet been able to find a single other planet which has life on it. अभी तक इतना भेजा गया, मंगल पे भेजा गया या फिर कहीं पे भी भेजा गया, यहाँ पे अभी तक एक भी ऐसा सिंगल प्लेनेट, एक भी प्लेनेट ऐसा नहीं मिला कि जहाँ पे ये पता लगाया जा सके कि इस पे लाइफ रह सकती है, हम लोग जी सकते हैं, यहाँ पे रह सकते हैं अच्छे से, जैसे कि हम अर्थ पे रह रहे हैं। सो देयरफॉर इसीलिए Our Earth is an invaluable planet, मतलब कि जो ये हमारा प्लेनेट है इनवैल्यूएबल, मतलब इसकी कोई, इसकी कीमत इतनी ज़्यादा है कि इतनी ज़्यादा वैल्यूएबल है हमारे लिए कि अब समझिए कि अब कोई ऐसा प्लेनेट ही नहीं है जहाँ पे आप रह सको, जहाँ पे जीवन हो, जहाँ पे लाइफ हो। तो अगर आप सोचो कि ये छोड़ के हम किसी दूसरे प्लेनेट पे चले जाएँ तो ये इम्पॉसिबल है, अभी तक ऐसा कोई प्लेनेट खोजा ही नहीं गया है, ठीक है। The degradation, the degradation, the degradation of its environment for any reason will be a threat to the existence of its, uh, life itself. मतलब जो डिग्रेड कर रहे हैं, जो इसको हम इतनी क्षति पहुंचा रहे हैं, जो इतना नुकसान पहुंचा रहे हैं, पोल्यूशन बढ़ा रहे हैं, ट्रीज कट कर रहे हैं, फॉरेस्ट कट कर रहे हैं, सब कुछ पल्यूट कर रहे हैं, वाटर पल्यूट कर रहे हैं, सब कुछ नुकसान कर रहे हैं इन्वायरमेंट का अपने। सो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि हम यहाँ पे भी क्या होगा, लाइफ क्या करेगा धीरे धीरे यहाँ पे लाइफ की एग्जि-, जो एग्जिस्ट कर रही है, यहाँ पे जो लोग हैं ये भी एक दिन ख़त्म हो जाएंगे, इन पे भी क्या है, थ्रेट है, खतरा है, डेंजरस में है सबकी लाइफ, डेंजर में है, ठीक है, क्योंकि सब कुछ नुकसान हो जाएगा अगर हम इस तरीके से पोल्यूशन बढ़ाते रहें और इस तरीके से अपने एनवायरनमेंट को नुकसान पहुँचाते रहें। तो हमें बहुत ही संभाल के रखना है अर्थ को, ठीक है, क्योंकि ये एक ही ऐसा अभी तक प्लेनेट खोजा गया है जहाँ पे हम रह सकते हैं, जी सकते हैं। सो ये हम पढ़ चुके हैं, the sun star, all the other bodies in the solar system, what we have learn. तो ये आपको बताइए, आपकी आप खुद से पढ़ सकते हो रिवाइ-, रिवीजन के लिए, ठीक है। ये हम पढ़ चुके हैं पहले ही, ये सारी चीज़ें जो पढ़ा मैंने, जो बताया आपको, वही सारी चीज़ें हैं। कुछ यहाँ पे भूल तो नहीं रहे हम, सारे पॉइंट्स हो गए आई थिंक। ओके, सो अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर। ओके, सो अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आया तो आप ज़रूर लाइक कर दीजिए। ओके।